नमस्कार आप सभी को, हमारे SBT सास बहू के तड़का में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए, आज ने हमने एकदम न्यू रेसिपी बनाई है पत्ता गोभी से, जो बहुत ही स्वादिष्ट हेल्दी नाश्ता है। तो देखिए, ये गिलास है जो थोड़ा धार रहे या कटोरी से आप इस तरह से बीच से गोल काट सकते हैं। पत्ता गोभी को अच्छे से साफ धो लीजिए। देखिए, इस तरह उसके एक एक पत्ते को निकाल कर और जो बीच में मोटा वाला नार है उसे इस करना है और इस तरह गोल काट के उबलते हुए पानी में डाल देना है एक से दो मिनट के लिए, जिससे ये पत्ता गोभी का पत्ता है वो अच्छी तरह से गल जाएगा, जिसके बाद उसमें बनाने में बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। तो इस एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। देखिए किस तरह से उबल गया है, एक दो मिनट में ही उबल जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं। और काटने के बाद जो बचे हुए टुकड़े थे उसको छोटा-छोटा काट कर उसके मसाला तैयार करने के लिए मैंने इसमें उबाल ली हूँ। थोड़ा अच्छे से गल गया है, देखिए ये गल चुका है। अब दो चम्मच तेल और उसमें थोड़ा सा राई का दाना, प्याज, मिर्ची और टमाटर डाल के भून लेना है। ये टमाटर भी डाल दीजिए और थोड़ी देर अच्छे से गलने दीजिए। बहुत ही आसान रेसिपी है ये। पहले मसाला तैयार करना बता रहे हैं पत्ता गोभी से स्वादिष्ट नाश्ता। आपने ऐसा नाश्ता बनाया नहीं होगा, बहुत आसान विधि है। और ये थोड़ी सी नमक डालिए, बहुत ही टेस्टी और आसानी से बनने वाला, ना ही तेल। और ये है रवा आटा। अगर घर में सूजी है तो उसको इस तरह से बारीक पीस लीजिए। एक कटोरी सूजी में आटा में और थोड़ी सी आधा कटोरी दही डालना, नमक और तेल डालना स्वादानुसार। या बचे हुए इडली से भी आप बना सकते हैं, इडली के बैटर से बना सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से उबला हुआ है पत्ता गोभी का पत्ता।
ये एक साइज़ की कटोरी लीजिए, छोटा बड़ा आप जैसा साइज़ से काटे हैं वैसे ही, और अच्छे से ग्रीस कर लीजिए ब्रश की सहायता से। और पहले पत्ता गोभी का है जो नाप के कटोरी में, उसको नीचे में रख लीजिए और उसमें मसाला डाल के इस तरह से करना है, थोड़ी सी ऊपर में भी डाल दीजिएगा। और उसको इस तरह से हल्के से हिला देना जिससे उनका एयर पास हो जाए। ये देखिए ऐसे ही सारे कटोरी में बनाना है और अलग अलग तरह से ही भी बनाना है। कभी आप पत्ता गोभी को ऊपर में भी रख दें और नीचे में मसाला डाल के और फिर ऊपर में करके बनाए। हमने दो तीन प्रकार से बनाना बताया है। ये देखिए तीन चार कटोरी तैयार कर दीजिए। मैं दो दो करके रखी हूँ। अगर आपके यहाँ तीन या चार रखते बनेगा तो ऐसे ही करना है। पाँच से छः मिनट रखना है जब तक पक ना जाए। और उसे टूथ स्टिक से आप उसको चेक भी कर लीजिए कि गला है कि नहीं, अच्छे से पका है कि नहीं भाप से। देखिए कितने अच्छे से भाप से निकल रहा है और फूल के एकदम कटोरी के ऊपर आ जाता है। बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता है और हेल्दी है, एक बार ज़रूर बना के खाइए। पत्ता गोभी वैसे भी स्वास्थ्यवर्धक है और बहुत ज़्यादा गर्म, इसलिए कपड़े की सहायता से या पकड़ से आप उठाइए। ये देखिए, और ठंडा होने के बाद चाकू की मदद से पूरा निकाल लीजिएगा। बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी है। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। देखिए ये ऊपर में मैं डाल के बना रही हूँ, नीचे में मसाला है, ये छोटी कटोरी है। अब इसको इस तरह से भी आप बना सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से मैंने चाकू की मदद से उसको चारों तरफ से निकाल ली हूँ। चूँकि एक हाथ से मैं वीडियो बना रही हूँ तो चाकू से निकालते नहीं बता पाई आप लोगों को, सॉरी, पर आप निकाल लेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं। देखिए कितना अच्छा बना हुआ है। एक एक कटोरी सबको दीजिए और जिस तरह इडली खाते हैं या बर्गर खाते हैं वैसे ही खाइए, बहुत मज़ा आता है क्योंकि अंदर में मसाला है। देखिए पूरी कटोरी साफ़ है, एक भी नहीं चिपकता है। देखिए अंदर में कितने अच्छे से मसाला है। आप चाहें तो और भी मसाला डाल सकते हैं। मैं ये वाला हमेशा बनाती हूँ। इस नाश्ते को आप लोग भी बना खाइए। देखिए पत्ता गोभी है बीच में कटा हुआ जो अच्छे से पक चुका है, खाने में बहुत अच्छा लगता है, दिखने में सुंदर है और खाने में भी। और दस मिनट में पूरी रेसिपी तैयार हो जाए। देखिए पत्ता गोभी जो मैं आपको दिखाई थी ऊपर में डाल के, वो कितना अच्छा दिख रहा है और नीचे में मसाला उसका। आप ऐसे ही उसे बर्गर की तरह खाइए। ये देखिए बीच से कितने मसालेदार है और अंदर तक भी पक चुका है। अगर आप हरी चटनी में खाना चाहते हैं, टमाटर सॉस तो भी अच्छा लगेगा, नहीं तो एक एक कटोरी आप अकेले ही बैठ के सबको दीजिए, बहुत टेस्टी लगता है। इस तरह से ऊपर में धनिया पत्ती और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च छिड़क दीजिए, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। ये हरी मिर्च की चटनी के साथ खाइए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब।